सूपर थर्टी ब्रोट यू बाई सत्यम दफामिली मॉल नाकपुर में कॉंग्रेस नेतर राहूल गांदी की आरेसस को ललकार कहा संग कितनी भी कोशिश कर ले जातिकत गन्ना होकर रहेंगी राहूल गांदी ने सविधान के नाम पर संग पर लगाया पीट पर छूरगोपने का आरोब राहूल गांदी पर चंदरशेकन बावनकुली की टिप नी बोले अर्बन नकसल को समर्थन देनी के लिए राहूल गांदी का नाकपुर दोरा राहूल गांदी आमेटकर वचार धारा के विरोधी बावनकुली ने लगाया आरोब विदान समझ चुनाओ के पहले सीम एकनाथ सुन्दे ने खूला वादो का पिटारा दस गैरंटी में किसान और महिलाओ को लेकर कई बड़े एलान लाली भेन योज्णा की धनराशी 1500 रुपे से बड़ा कर 2100 रुपे आंगन्वाडी और आशा वर्कर को 15,000 रुपे वीतन करने का किया फादा देवेंद्र फड़नवीस पर बच्चु कडू का निशाना बोले फड़नवीस ने खुद को अभिमन्यू कहकर हार स्वीकार की बुद्वार शाम मंसे प्रमुक राज ठाकरी की अम्रावती में विशाल जनसभा जुले में सभाकर वधर्बं में करेंगे प्रच्चार अभियान का आगास नाकपुर में बागियों पर सक्त बाजपा चुनाओं से पहले 40 नेताओं को किया निलंबित बगावत करने वाले 40 नेता 6 साल के लिए पार्टी से बेदखल भविश्ण में और भी बागियों पर गिरेंगी गास बोले 52 कुले आगामी विदान सभाचुनाओं को लेकर नाकपुर पलस ने बढ़ाई सक्ती नाकपुर जबलबुर हाईवे पर वाहनों की सक्ती से जाच शुरू राष्टरवादी कॉंग्रेस की नेता प्रफल पटेल ने राहुल गांदी पर तंज कस्ते हुए कहा कि उन्हें भारत जोडो यात्रा करनी पड़ी क्योंकि उनके पास देश का गहरा ग्यान नहीं नाकपुर अमरावती मामार्क पर 6 करोड का सोना चान्दी जब्त तिवसा पुलिस सोना चान्दी जब्त कर दसनावेजों की जाच में चुटी चुट्यों की बीच नाकपुर से गोवा सफर करनी वाली यात्रियों के लिए अच्छी खबर नाकपुर मढगाव एक्स्प्रेस को मिला एक्स्टेंशन अब 28 दसंबर तक चलेंगी ट्रेड नाकपुर मंडल अंतरगत बने रेल्वे स्टेशनों की बढ़ेंगी सुरक्षा 15 स्टेशनों पर लगेंगी 110 अतिरक्त नई CCTV कैमरे नाकपुर में सर्द हवाव का असर तापमान गिरकर 18.99 डिग्री विदर में सभी जलों में न्योतम तापमान 20 डिग्री से नीचे सुबर रात के वक्त गुलाबी थंड का एसास एरपोर्ट हम की मामले में आरोपी जग्दीश उई के चेल रवाना सुबर 30 ब्रोट यू बाई सत्यम दफामिली मॉल